uttar pradesh में प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर के बात की जाए तो यहाँ के लाखों अभ्यर्थी हैं, मतलब इनकी संख्या 15-20 लाख से भी ज़्यादा है। वो इंतज़ार कर रहे हैं कि यूपी में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती कब देखने को मिलेगी। खासकर जब हम बीटीसी डीएलएड के कोर्स की बात करें, जो कोर्स जिस लिए स्पेशली करवाया गया था, और ऐसे में वन टू फाइव की बात की जाए तो वहाँ पर एक भी पदों पर भर्ती देखने को नहीं मिली। अगर हम पिछली भर्ती की बात करें तो 2018 में भर्ती देखने को मिली थी। उसके बाद यूपी की विधानसभा चुनाव की बात की जाए तो 17,000 भर्ती, पिछले विधानसभा चुनाव से जस्ट पहले उसकी घोषणा की गई कि 17,000 पद पे भर्ती जो है वह आएगी, लेकिन किन्हीं कारणों के चलते वह भर्ती भी देखने को नहीं मिली। यहाँ पर अब सवाल ये है, हर एक जो अभ्यर्थी है जो तैयारी कर रहा है, आपके जहन में भी ये सवाल है, और आप कहीं ना कहीं सोशल मीडिया के माध्यम से अगर हम बात करें, यूट्यूब की बात करें, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है या ट्विटर है, कहीं से भी आप सब जगह कहीं ना कहीं यही देख रहे होंगे या जानकारी ले रहे होते हैं कि अब भर्ती देखने को मिलेगी कब। जब हम यूपी के सटे बिहार स्टेट की बात करते हैं, दो दो बड़ी भर्तियाँ, दो दो ढाई ढाई लाख पदों पर भर्तियां हुई और बहुत सारे स्टूडेंट्स कहीं ना कहीं अगर हम पूरे भारत की बात की जाए लगभग 16 राज्यों से बिहार में जाकर के नियुक्त हुए। अब यूपी की बारी कब आएगी, यूपी में भर्ती कब आएगी, कब, या फिर अब जब हम बात करें यहाँ पर इस आयोग को लेकर के, आयोग बन चुका है तो क्या ऐसे में संभावनाएं हैं, क्या लोकसभा चुनाव जो अभी खत्म होगा उसके बाद संभावनाएं हैं। और सबसे बड़ी चीज़ जो अभ्यर्थियों की जुबान पे है वो ये है कि अब जब अगला विधानसभा चुनाव होगा, 27 की बात की जाए या उसके आसपास जब भी, तब जा कर के हो सकता है कि उसी राज्य में चुनाव है और इसके चलते सर, चलते सरकार जो है वह एक नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की घोषणा कर दे। वो हम आपको बता दें कि कोई इसके लिए ज़रूरी नहीं है जब लगेगा कि आयोग, चूँकि अभी तक आयोग नहीं आया था, आयोग भी आ चुका है, जो लंबित भर्तियां हैं वो पूरा किया जाना है। तो अगर आप 2027 डेट लेकर के चल रहे हो, अभी का लगभग आज से अगर माना जाए तो 24 पूरा, फिर 25, फिर 26, तब जाकर के 27 होगा। तो ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पर 27 में ही आपको भर्ती देखने को मिले। वो इसलिए डेट रिमाइंड बार बार करवाई जा रही है, आपके सामने भी आ रही होगी कि विधानसभा चुनाव की डेट के आसपास की तिथि है और ऐसे में कहीं ना कहीं वही तिथियां जो है वो सामने आती हैं। तो भर्ती पहले भी हो सकती है, कम समय में हो सकती है, एक डेढ़ महीना में भी हो सकती है। इसके पहले भी यूपी में इतने कम समय में भर्तियां हुई हैं, बिहार अभी भर्तियां कर ही रहा है ऐसे उसमें। तो कुल कुल मिलाकर के यहाँ पर अगर एक हम जस्ट सार को लेकर के बात करें तो नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आपको 27 से पहले भी देखने को मिल सकती है। बिल्कुल से उसमें निराश, अपने आप को डीमोटिवेट करने की ज़रूरत नहीं है। हर एक वीडियो में हम आपको कहते हैं, बताने की कोशिश करते हैं, और वो ये चीज़ है कि आप पढ़ाई करते रहिए। जीके जीएस के पोर्शन की बात करें, करंट अफेयर्स के पोर्शन की बात करें, यही सब्जेक्ट भी मैं आपको बार बार बोलता रहता हूँ कि उस पर आप ध्यान दीजिए। बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको पढ़ने की ज़रूरत है। खासकर अगर आपने बिहार का फॉर्म भरा है तो आप यहाँ के लिए भी पढ़ सकते हो, पेपर दे सकते हो। आपको परीक्षा, आपको यहाँ आकर के जॉब नहीं करनी तो कोई बात नहीं, लाखों अभ्यर्थी जॉब कर रहे हैं यूपी से आकर के, केरल, कर्नाटका, तमिलनाडु से आकर के। तो एटलीस्ट आप तो बगल के स्टेट के हो, आप तो आ ही सकते हो।
तो आप भले आपको लगता है कि हमें वहाँ पर नहीं रहना है, हमें वहाँ पर जॉब नहीं करनी है, तो ऐसे में एटलीस्ट आप अपनी तैयारी रखिए। यहाँ पर पेपर का पैटर्न देखिए, क्वेश्चन पेपर का पैटर्न देखिए आकर के। लिंक में जो इसको बोलते हैं सिंक में, एक तरीके से एक लाइन में, एक क्रम में रहिए, मुख्य धारा में रहिए। पढ़ाई मेन चीज़ है, बाकी भर्ती आज नहीं कल तो आपको देखने को मिलेगी ही मिलेगी। बाकी यहाँ पर जो लंबित भर्तियाँ हैं टीजीटी पीजीटी, जिन्होंने भी फॉर्म भरा है वो अपनी तैयारी करते रहें। कोई और सवाल है तो लिखिएगा हमारे लिए कमेंट सेक्शन में।